हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है वीवो का मोबाइल और उसमें आपका वाईफाई काम नहीं कर रहा है, या तो वो कनेक्ट नहीं हो रहा है या वो चालू ही नहीं हो रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। यहाँ पे मैं आपको 3 से 4 तरीके बताने वाला हूँ। आप इन स्टेप्स को फॉलो करिए और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। सबसे पहला तरीका है, आपको अपना जो फ़ोन है उसे एक बार रीस्टार्ट कर देना है, यानी कि बंद करके चालू कर देना है। इससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। फिर अगला स्टेप है, यहाँ पे आपको अपना जो सेटिंग है अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा वाईफाई, तो वाईफाई पे क्लिक करें, वाईफाई को ढूंढें, इसे चालू करिए। यहाँ पे हमारा ये कनेक्ट है फ़िलहाल, तो अभी हमें हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा था, तो हमने क्या करा मैं आपको सब बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप जिस वाईफाई से इसे कनेक्ट कर रहे हैं, यानी जिस मोबाइल से जिस राउटर से कनेक्ट कर रहे हैं, एक बार उसका नाम चेंज करके देखिए और जो आप पासवर्ड डाल रहे हैं वो सही से डालिएगा, तो आपका वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। अगर इस तरीके से भी काम ना बने तो आपको अपना जो फ़ोन है उसके सेटिंग में जाना है, नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम, यहाँ पे ढूंढिए और इसे ओपन कर लीजिए। नीचे आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन रीसेट ऑप्शन, यहाँ पे हम वाईफाई की सेटिंग को रीसेट कर देंगे। ऊपर आपको मिलेगा reset wifi mobile and Bluetooth, इस पर टच करें। यहाँ पे सिम 1 सिम 2 आप सिलेक्ट कर लीजिए और रीसेट सेटिंग पे टच कर दीजिए और अपना पैटर्न लॉक क्रिएट कर दीजिए। आपका जो वाईफाई है, ब्लूटूथ है, सब ठीक हो जाएगा। फिर से रीसेट सेटिंग पे टच करें और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। इसके अलावा आप अपने फ़ोन को भी अपडेट कर सकते हैं, अगर उसमें कोई अपडेट आया है तो उससे भी दिक्कत ठीक हो जाती है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।